सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए असलाम अलेकुम और वेरी गूड मॉर्णिंग नाजरीन प्रोग्राम फरंट पेज के साथ मैं हूँ आपका होस्त मुईज और रह्मान और मैं हूँ अरीबा फात्मा और आप देख रहे हैं बोल नियूस पे पाकिस्तान का सबसे मुन्फरिद और दिल्चस्ट शो जहाँ दुनिया भर से एहम खबरें और उन पर हम लेंगे माहिरीन की राये तद्जिये और तबस्रें यही नहीं इसके साथ हम आपके लिए लाएंगे दुनिया भर से वो तमाम मालूमात जो आप जानना चाहते हैं तो बढ़ते हैं अपनी खबरों की तरफ नाज़ीन अब हम बात करेंगे एक ऐसे मामले पे जो हमारे रोज मर्रा जिन्दगी का हिस्सा है और वो वक्त के साथ साथ पाकिस्तान के लिए एक काफी बड़ा मसला बनता जा रहा है लेकिन शायद हमें इसका इद्राक ही नहीं आज़म पाकिस्तान के खाने के तेल की सनत के बारे में बात करेंगे जो एक बहुत ही एहम मौदू है पाकिस्तान में पाम ओयल की दरामद एक बहुत ही बड़ा मसला बन गया है पिछले पांच सालों से पाकिस्तान का जरही शोबा तिजारती खसारे का शिकार है जिसमें 2020 म तॉलर्स का सबसे बड़ा खसारा रिकॉर्ड किया गया था ये खसारा गंदुम और डालों की दरामद और आलमी सता पर पाम ओल की खीमतों में अचानक इजाफी की विजा से है बिलकुल अरीबा ये बहुत एहम मसला है पाम ओल पाकिस्तान की सबसे बड़ी घजाई दरामद है जो जरेई दरामदात का 30 फीसद है और पेट्रोलियूम के बाद मुलकी दूसी सबसे बड़ी इंपोर्ट है ये दरामदात पाकिस्तान में फीकस खाने के तेल की कंजमशन में इजाफ है और मुलक में खाने के तेल की मुनासिब मिकदार पैदा करने की नाकामी का नतीज़ा है खाने के तेल की कुल मकामी कंजमशन पांच मिलियन मेट्रिक टन्स है जिसका 30 फीसिद मुलक में पैदा होता है और 70 फीसिद की जरूरत साफ पाम आईल की दरामच से पूरी की जाती है ये रिमान और सप्लाइ का फर्क पाकिस्तान की दरामच शुदा तेल के बीजों और साफ शुदा पाम आईल पर गहरे इनिसार की निशान दही है जो मुखामी तेल के बीजों की पैदावार है उसमें भी सलाना कमी की वज़ा से ये मजीद प्रॉब्लम बढ़ सकती है हकूमत ने रेप सीड और सूरश मुखी और जैतून के तेल की पैदावार बढ़ाने के लिए एक प्रोग्राम भी शुरू किया है लेकिन फसल के चक्कर को मुकमल होने में तकरीबन अगले साथ साल लग सकते हैं खाने के तेल की बढ़ती हुई मांग और मुखामी पैदावार में रुकावट के दर्मियान पाम वाइल पाकिस्तान के लिए खुदरती और माशी इंतखाब है क्योंकि ये सस्ता खाबल रसाई और दस्तियाब शदर रास्ता है आपने बिल्कुल सही जाने बिशारा किया है अरीवार नाजीन मैं आपको बताओं कि पाकिस्तान 75 फीसद पाम वाइल की मसनुआत इंडोनेशिया से तरजीही तजारती मौाहिदे के तहत दरामत करता है जबके 25 फीसद मिलेशिया से आजारत तजारती मौाहिदे के तहत दरामत करता है इन मौाहिदों के बावचूट पाकिस्तान को खाम पाम वाइल पर ज्यादा बरामदी ड्यूटी और साफ़ शुदा पाम वाइल की बढ़ती वी कीमतों का सामना करना पड़ता है इन मसाइल के वज़े से पाम वाइल की दरामदी कीमत सालाना दरामदी की मिकदार से दो फीसद ज़्यादा तेरी से बढ़ रही है अगर ये सूरते हाल बरकरार रही तो पाकिस्तान दोहजार पच्छिस तक चार मिलियन टन पाम वाइल और दरामद करेगा जिसकी खीमत 3.5 बिलियन डॉलर से ज़्यादा होगी इस मतवख़ इजाफे को कंट्रोल करने के लिए पाकिस्तान के लिए पाम वाइल की खीमत और कंजम्शन को कंट्रोल करना लास्मी है पाकिस्तान 1.5 मिलियन टन खाम तेल इस्तमाल करने की सलहयत रखता है लेकिन 2020 में सिर्फ 1000 टन दरामद किया गया खाम तेल ना सिर्फ साफ शुदा पाम ओयल पैदा करेगा बलके पाम फैटी आसिड डिस्टिलेड जिसको P.F.A.D. भी कहा जाता है उसे भी पैदा करेगा जो पाकिस्तान के लिए एक बड़ी दरामद बन सकता है ये आपने एक बहुत एहम नुक्ता उठाया है नाजरीन आपको बताओं के साफ शुदा पाम ओयल की बजाए खाम तेल दरामद करने का इमकान का जाइज़ा लेना चाहिए और ये जानना चाहिए कि खाम पाम ओयल की दरामदात किस तरह पाकिस्तान की मुईशद पर बोच कम कर सकती हैं और उसे खुद कफील होने की तरह बढ़ने का मौका फराम कर सकती है नाजीन पाकिस्तान को कम असकम अगले 20 सालों तक दरामद चुदा खाने के तेल की जरूरत ना गुजीर है खाने की तेल की बढ़ती हुई खपट और तेल के बीजों की पएदवार में कमी के साथ ये वक्त की जरूरत है कि खाने की तेल की सनद की तरफ तरह ताफ तज्या दिजाए का मुखाबला किया जा सके खाम पाम ओयल के शोबे को फाल तोर पर जिर गोर लाया जाना चाहिए अरीबा यू वरेज़ ए वरी इंपॉर्डन पॉइंट एड़ टो इट के ऐसा पॉलिसी फ्रेमवर्क बनाना चाहिए कि जिसमें माली मदद दी जाए ताकि जो ओयल सीड्स हैं और उसके साथ जो कॉटन सीड्स हैं उनकी पैदवार को भी मुस्ते किया जा सके बैनल अक्वामी सता पर एक कसी नुक्ता नजर के साथ पाकिस्तान खुद कफील होने की राह पर गामजन हो सकेगा इस तरह पाम उयल पाकिस्तान के लिए एक बोज हो सकता है अगर उसे बैनल अक्वामी सते पर मदाखलत के बगहर दरामत किया जाए और एक राहत भी हो सकता है अगर खाम पाम को दरामत किया जाए और उसे मुस्तर तरीके से सिस्तमाल किया जाए ताकि खाने के तेल की जरूरिया को पूरा किया जा सके क्योंकि जब तक कि पाकिस्तान में तेल की बीजों की पैदवार और सॉल्विंट निकाले में खुद कफील ना हो जाए बिलकुल मुईस आपने सही बात की और पाम ओयल हमारा इंपोर्ट होना ये बहुत एक बड़ा मसला है क्योंकि जाहर सी बात है लोग दिन में तीन चार लफ़ा खाना पकाते हैं और पाकिस्तान में जो पाकिस्तानी क्यूजीन है उसमें कुकिंग ओयल बहुत जादा यूज़ होता है अच्छा वाट इस बेरी इंट्रेस्टिंग इसके हम अपने पॉपुलेशन का जो हमारा जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो भी साउथ एशिया मेरे खान में सबसे फास्टेस्ट है सो विद फास्ट पॉपुलेशन ग्रोथ और जहां आपके आउयल सीट की प्रोडक्शन कम हो रही है तो आपके इंपोर्स भी बढ़ते चले जाएंगे लेकर फॉर्चनली आपको फॉरंड रिजर्व उस तरह के नहीं है जो इस खपत को सस्टेन कर सके सो वे रेली नीड़ वर्क उन इंडिजनिस प्रोडक्शन ऑफ पाम ओयल और यह हो भी सकता है बल्कुल और पाम ओयल के साथ साथ और भी इस तरह के इशूस हैं जिन पर जो है वो गवर्मन को नजर सानी करनी चाहिए जिसमें चाय भी शामिल है नाजीन पाकिस्तान की पाम ओयल इंडस्ट्री और हम इसके अंदर किस तरह further develop कर सकते हैं इस सवाले से गुफटू करने के लिए हमने दावत दी है एहसन रशीद साहब को जो के खुद पाम ओयल के major manufacturer है थैंक यू सो मच फो जॉइनिंग अस इन दे शो एससाब मेरा आप से पहला सवाल है कि बैसिकली हम पाकिस्तान 75% अपना जो पाम ओयल है वो इंडोनेशिया से इंपोर्ट करता है और बाकी 25% भी इंपोर्ट इंपोर्ट फॉम मलेशिया अब मलेशिया खुद एक सौ बिलि देखें ये एक बड़ा इंट्रस्टिंग कॉपिक अपने सेलेक्ट किये और आज इंडोनेशिया की जो इतनी दबर्गस और इनी हुज वाल्यूम की जो पाम ओयल की स्पोर्ट हैं मज़े की बात यह है कि तिल डेट सेवंटी सो आपे ये पाम ओयल ग्रो भी नहीं करता था और ये स्टार्ट ऐसे हुआ था कि मातियर मौमद जो के सबसे लॉंग सर्विंग प्राइमिस्टर रहे हैं अलेशिया के इट सेवंटीज में चब वो फिनाइस मिनिस्टर थे तो एक फिनाइस मिनिस्टर की कॉर्फेंस ती इसको अट्रेंड करने के लिए नाजिया गावे और य데 आजिया और यह जो हुआ है। तो मैं लेक और गज़े का आट है। हम पुचिंग के सबसे हुढने का थिए नियुद्र और यह वाँ इंट जा सखिए हुद्वनिट्ट देल मातियर और स्टीमिंट चाहिए क्या है। इसको छोगता थिए अंग जो ने इस एका पर इनका मेंन सोर्स ऑफ इंकम है वो भी नहीं था रबर भी इनका थोड़ा लेकिन और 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 उनकी एक्सपोर्ट प्रॉड्ट नहीं थी जिए जिए उन्हें तो उन्हें ने ट्राइल बिस्टेस के ओपर फिर यह जब लगाया और जब मलेशिया फिर देख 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 दे शचाने थे जिए झैनसर बीजिए प्रॉडबोर है collection शचाने ओ मश्चियव ईंदेटीय था। है जिए गरतव हिंद दिसे दोड़ दशीर अनूमने संबीरें, विस्टेटेस की छोड़ू हिम और देख देटॉट ऊंतियू considerationि खिर मेंना के स्वाल केशी फिर एंदर जियन वो दुनिया के टॉप थी इंपोर्टर्स हैं उफ पाम ओयल और बहुत ज्यादा हेवी कॉंटिटी में ये पाम ओयल इंपोर्ट करते हैं अब पाकिस्तान की तो हमें सुरतः حाल पता है कि हमें पता है कि ये पाकिस्तान के इंपोर्ट बिल्ड के लिए अच्छा नहीं है तुरी के सकते हैं। तुरी पॉर्ट सब्सक्राइब कि अ कर दो थाए। और उन्होंने सारी प्रोडक्शन लोकल कर ली थी, एडिबल आइल्स की, वहां पर पाम आइल काज नहीं था तो उन्होंने रेप सीड, संफ्लावर, इनको काफी चड़ावत दिया और उसकी वज़ा से उन्होंने अपनी गैप पूरा कर लिया था, लेकिन बाद में उन्होंन कर देंगे हैं, इसी तरह चाइना के पास, क्योंकि हो हर्प्स की बड़ी प्रोड़क्शन है, और हर्प्स का रेट और रिटर्न बहुत अच्छा है, उन्होंने भी इसलिए अपनी लैंड को हर्प्स पे लगा के बाहर से इंपोर्ट करना श्किया है, उनको भी वायबल है, क्यों जितनी एक्सपोर्ट का लेते हैं हर्प्स की, उसे बहुत वान फोर्ट वैल्यू का वह एड़बल ऑयल बाहर से मिला लखी है, तो उनके पर दो एकॉनमी पर तो इतना अफेक्ट नहीं पढ़गा, पाकिस्तान पर ज्यादा अफेक्ट पढ़गा है, क्योंकि पाकिस बता सकते हैं कि ये एडिबल ऑयल के हवाले से हम आरे पास कोई रोड मैप, आपके पास कोई है जो आप बता सके कि हम इस पे कैसे खुद कफील होसके हैं? पाकिस्तान का जैसे मैं आपसे पहले जिखर किया था, पाकिस्तान एक बड़ा लगी कंट्री है कि यहाद ना सिर्फ हम लोग पाम आयल की प्रोड़क्शन कर सकते हैं, बलके हम लोग यहाँ पे संफ्लावर की, रेप सीट की, कनोला की, और बहुत सारी हम यहाँ पे ऑल मैं अगली नाइटी से सिंडर्सिय से मुंसलिक हूँ, और मैंने अपने सामने नाइटी सेवन में नवाज श्री साब कोई कहते सुना कि एड़बल ओयल हमारी टॉप पर प्रोड़टी होगी, पिर मैंने दोजार एक में मुशरफ साब को भी सुना, इमने भी का एड़बल की परड़क्शन पाकिसान में बढ़ाएं, तो हमें मुल्टी फेसिक जो है ना प्लैनिंग करनी पड़ेगी, एफर्स करने पड़ेंगे, सबसे बड़ा तो मसला यह है कि हमारे पास तो हमारी एंवार्मेंट के मताबिक राइट काइंड ओ सीड भी नहीं है, यहां. तो पह पाकिसान में बड़ेंगे, पाकिसान में बड़ाएं नहीं हो सकता है, बलकि हमारे पास तो अदवांटेज है कि हमारे बार्डर्स पे इंडिया और चाइना है और वो दोने इंपोर्टर रहे हैं, अधिबल ऑल के, और जब वह मलेशिया से इंपोर्ट करते हैं तो उनको 30 40 days का transit period आता है जिसके उनका risk factor बढ़ता है business पे अगर वही चीज़ पाकिस्तान में हम लोग produce कर ले और उनको export कर दे तो उनका तो risk factor भी कम होगा और वो पहली पराटी है मचा पाकिस्तान को देंगे purchase की बिल्कुत बिल्कुत thank you so much for taking out your time आपसे हमने बहुत ही जादा information आपसे लिए और हम उमीद करते हैं कि जरूर इन इस advice और जो आपने valuable insights शेयर की उस पे जरूर अमल होगा बहुत शुक्रिया गुफ्तोगों का सिलसला जारी है लेकिन यहां हुआ है वक्त एक break का हमारे साथ ही रही है देखते रही है बोल वेलकम बैक तो फ्रॉंट पेज आज की एहम खबर रूस और युक्रेइन की जंग से मतालिक है हालिया दिनों में रूस ने बड़ी पेश खदमी की है जो युक्रेइन की कर्स के लाके में क्रॉस बॉर्डर हमले के फवायत को कम कर सकती है रूसी फाजें युक्रेणी शहर पॉक्रॉस से सिर्फ चंद किलो मीटर दूर है जो युक्रेइनी फाज के लिए एक एहम लॉजिस्टिकल हिट है नाजरी पो क्रॉस का जो इलाका है वो युक्रेइनी फाज के लिए एक लॉजिस्टिक हब है और पो क्रॉस में एक एहम रेलवे स्टेशन और बड़ी सड़के हैं जो मश्रिकी महास पर पोजें भेज़कर फोज ने पोक्रास्क और डिकर एहम युक्रेनी शहरों को खत्रे में डाल दिया है। ये याद रखना जरूरी है कि रूसी सदर व्लाडमिर पूटिन ने फरवरी 2022 में युक्रेन पर मुकमल पैमाने पर हमला किया था। महास के दोरे पर युक्रेन के मुसला फाज के सरवरा जनरल अलेक्सेंडर सरस्की का कहना था कि रूस अपने हमले में हर वो चीज़ फेक रहा है जो हरकत कर सकती है। युक्रेनी सदर व्लाडमिर जलन्सकी ने बुट को तसलीम किया था कि सूरत हाल इंतहाई मुश्किल है। नाज़ीन युक्रेनी सेक्यूरिटी एक्सपर्स ने खबरदार किया है और उन्होंने कहा है कि अगर हम पो क्रॉस खो देते हैं तो पूरा महास तूट जाएगा। पो क्रॉस की एहमियत को समझने के लिए हमें जानना चाहिए कि ये एक और शहर मन नोहरात के करीब है। जंग से पहले इन दोनों अबादियों में मिलकर्स एक लाग से जादा लोक रहते थे जिन में से ज्यादा तर अब नकल मकानी अख्तियार कर चुके हैं। ये दोनेट्स के इस हिस्से में आखरी बड़े शहर हैं जो अभी तक युकरेन के कंट्रोल में हैं। अब ये हुआ कि रूस अब अपनी तवज़ो पोक्रोस और चासे वियार के एहम पहाड़ी शहर पर मर्कूस कर सकता था। जो डोनेट्स के कुछ एहम शहरों पर मुहीत है और जो अभी तक युकरेन के कंट्रोल में हैं। हफ़ते को वहाँ शदीद लड़ाई में पांच अफराद हलाक होए और अब हफ़तों से पोक्रोस से युकरेनी शहरों का बड़े पैमाने पर इन्खिलाद जारी है। कहा जाता है कि हज़ारों अफराद पहले ही जा चुके हैं। काड़ी इस पर आप जा कहेंगे मुईस। मैं आपको इसमें बताता हूँ कि रूसे तवील अर्से से पोक्रोस को अपने एहम मकासिद में से एक के तौर पर रखा है। महीनों से उसकी फौजें आहस्ता आहस्ता उसकी तरह बढ़ रही हैं। महीरिन का ख्याल है कि मॉसको ने इस आपरेशन के लिए अपने सेंट्रल आमी ग्रूप का तकरीबन एक तहाई हिस्सा या तकरीबन तीस हजार फौजी तायूनात किये हैं। साथ ही अपने सबसे ज़्यादा लड़ाई के लिए तैयार रिजर्व भी। इस हफते उसने युकरेनी शहर नोवहोर्डियोफ का कब्जा कर लिया जिससे युकरेन में कुछ लोग नराज हो गए जिनका ख्याल था कि इसका बेटर दिफा किया जाना चाहिए था। युकरेनी रुकने पार्लिमेंट ने फेस्बुक पर लिखा कि नोदोहर और आद्वियका के सामने खंदके खाली थी। कभी बीस हजार की अबादी वाले शहर में युकरेनी फौज अमली तोर पर मौजूद नहीं थी। अपनी फौजों की कम तादाद और कमजोरी को देखते हुए ऐसा लगता है कि युकरेनी फौज ने पॉक्रोस की दिफा को मजबूत करने के लिए नौदोहर आद्वियका से वापसी का फैसला कर लिया है। अब अरीबा आपने देखा कि युकरेन को अब वाके में कपासिटी जो है चैलेंजिस का सब पढ़ रहा है और युकरेन में काफी मास लेवल पर डिस्ट्रक्शन हो चुकी है चाहे वो उनका फौजी इंफरस्ट्रक्चर हो या बाकी मुल्क का निजाम हो वाट डियू थि की वो असल में पॉलिटिशन भी नहीं थे वो एक टीवी आक्टर थे वो कमीडियन थे तो कंसिडरिंग तफाट के वो अपनी इस पोजिशन के लिए काफी नाएहल थे के वो एक आलमी लेवल की जंग की सरबराही करें और फैसला करें कि रश्या जो एक फॉर्मर सूपर प अगले ही दिन रात में थोड़ी जो है वो आगे फोर्स ले जाता है तो यह एक ऐसा मामला है कि जो काफी लंबे अरसे तक चलता रहेगा मैंने पूछना कि हम उमीद कर सकते हैं कि शायद अमरीकी सरदार्ती इंतखाबात एक दफ़ा हो जाएं तो वी माइट रीच इट्स लॉजिकल एंड क्योंके जितना यूक्रेइन से ज़्यादा रोल तो इसमें अमरीका का है इस जंग में तो हाँ but definitely I disagree a little bit मौईस क्योंके जो हमारे अमेरेकन इंतखाबात हैं उसमें कोई भी भी हमें कोई ऐसा लीडर या स्टेकोलडर नजर नहीं आया जो यूक्रेइन और रश्या की जंग को खतम करने की तरफ बात करना चाता हो बिलकुल अजरी नाजरीन इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त हुआ जाता है खतम आपसे मुलकात होगी दोबारा कल इंशालला अपना बहुत ख्याल रखिएगा और बोलनी उसके सोचल मीडिया हैंडल्स पर अपना फीडबैक जरूर दीज़ेगा खुदा हाफिस सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताके कोई खबर रहना जाए